जय हिंद। Bank of India में आपका अकाउंट है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो पूरा देखना। अगर ये दो काम नहीं कर सकते तो वीडियो पे दोबारा मत आना, ठीक है। सबसे पहले मैं बता दूं, Bank of India में कहीं भी आपको प्रॉब्लम आती है, किसी भी तरह की समस्या होती है, आप मेरा वीडियो देखिए और वीडियो के नीचे आप सवाल पूछिए, आपको जवाब मिलेगा दोस्तों, ठीक है। बहुत सारे सवाल हो जाते हैं तो मैं इसी तरह वीडियो लेके आता हूँ। आज भी बहुत सारे सवालों का जवाब मैं देने वाला हूँ। वही सवाल जो आपने पूछे हैं, वही सवाल जो आपके दिमाग में रहते हैं, वही सवाल जो आप पूछ नहीं पाते हैं, उसी का जवाब मैं देने आया हूँ। तो सबसे पहले यही ध्यान रखना है कि वीडियो पूरा देखना और सवाल पूछते समय एक बात का ध्यान रखना, जो वीडियो जिस टॉपिक पे बनाया गया है उसी के नीचे उसी टॉपिक का सवाल पूछना है। अगर आपका सवाल कुछ दूसरा आ रहा है तो वो सवाल पूछने से पहले आप जाइए, वो वीडियो देखिए, दूसरा वीडियो उसके ऊपर ज़रूर बनाया होगा मैंने, और आप वो वीडियो देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। मैं वीडियो बना रहा हूँ एटीएम के प्रॉब्लम के ऊपर, आप पूछ रहे हो पासबुक के ऊपर। मैं बना रहा हूँ चेकबुक के ऊपर, आप पूछ रहे हो कि केस कैसे निकलता है। तो ये सब समस्याओं का समाधान नहीं मिलेगा। पहले आप वीडियो देखिए तब आपको तुरंत पता चल जाएगा, आपको सवाल पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन एक बात बता दूं मैं कि छोटी बड़ी समस्याओं के लिए आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं है, आपको समस्याओं का समाधान यहीं मिल जाएगा। फिलहाल शुरू करते हैं सवाल जवाब, आज के आपके सवाल और हमारे जवाब। अब देखिए, ये भाई साहब है इमरान खान भाई साहब, इन्होंने सवाल पूछा है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के ऊपर और इनका पैसा कटा था 25 अप्रैल 2022 को। जी हाँ, 25 अप्रैल 2022 को कितना 86 रुपीज़ कटे थे। मैं बता दूँ दोस्तों, बिल्कुल ध्यान से सुनना, जहाँ तक मुझे लगता है कि इनका जो 86 रुपीज़ कटा है वो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का नहीं कटा है, इनका कटा है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में। और ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का मैंने वीडियो बनाया है, इसमें कटते हैं दोस्तों बीस रुपये और उसमें कटते हैं चार सौ छत्तीस रुपये। लेकिन इनका कटा है सिर्फ तीन महीने का। तीन महीने कौन कौन से? मार्च अप्रैल मई, मार्च अप्रैल मई का छियासी रुपया एट्टी सिक्स रुपीज़ कटा है। अगर भाई साहब इमरान भाई साहब से मैं निवेदन करूँगा कि वो जो मैसेज उनको आया हुआ है वो मैसेज मुझे भेजे, ठीक है। उसमें आप अपना मोबाइल नंबर या अकाउंट नंबर हाइड करके भेजें, या अकाउंट नंबर मोबाइल नंबर की जगह मान लो आपका अकाउंट नंबर two three four five six है तो आप उसको भेजते समय, मुझे भेजते समय वन टू थ्री फोर कर सकते हैं, ठीक है। मतलब अकाउंट नंबर जैसा है पूरा का पूरा वैसा ही लिख के भेजो, लेकिन चेंज कर दो, बदल दो, ताकि आपकी सिक्योरिटी लीक ना हो। तो आप जरा चेक करिएगा, मुझे लगता है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का ही होगा, आपका प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का नहीं होगा, क्योंकि उसमें एटी सिक्स रुपीज़ नहीं करते, उसमें बीस रुपये करते, और एटी सिक्स रुपीज़ कटे हैं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के कटे हुए तीन महीने के, और इसके अलावा चार सौ छत्तीस रुपये और कटे होंगे, दो बार कटा होगा। आप जरा एक बार चेक करिए और मुझे बताइए फिर से, ठीक है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं। बी वाई ए कार्ड के atm card से रिलेटेड संबंधित सवाल था। सर मैंने न्यू एटीएम, ये है धर्म कुमार जी का सवाल है, सर मैंने न्यू atm card के लिए तीन दिसंबर 2022 को अप्लाई किया था, बट मुझे किसी भी तरह का कोई एसएमएस नहीं आया है, बट मैंने बैंक गया तो बैंक वाले ने कहा कि आपका atm कार्ड अप्लाई सक्सेस हो गया है, बट एसएमएस नहीं मिला, बहुत कन्फ्यूजन है, प्लीज़ में। देखिए दोस्तों, अगर आपने, मैंने बताया कि आपने एटीएम अप्लाई कर दिया है, एटीएम अगर अप्लाई करने के बाद आपको दो तरह के मैसेज आते हैं। मैंने उसके लिए बहुत सारे वीडियो बनाए, जाइए वो वीडियो देखिए, अभी वो डिटेल में नहीं बनाऊंगा पाऊँगा। ये भाई साहब ने मेरा वीडियो देखा हुआ इसलिए इनको पता चल गया। तो इनको मैसेज नहीं आया था इसलिए बैंक में गए थे, बैंक में जाकर पता किया तो उन्होंने बताया बैंक वालों ने कि आपका card ATM card apply हो चुका है। तो आप वेट करिए दोस्तों, वेट करिए धर्म धर्म जी, आपका अप्लाई हो चुका है। तारीख ले लेना था, उसमें तारीख लिखी होती है कौन सी डेट को अप्लाई हुआ है, लेकिन आप नहीं ले पाए हैं तो कोई बात नहीं। आपका जब बैंक वालों ने बोला अप्लाई हो चुका है तो वेट कीजिए, उसको एटीएम को आने में भी थोड़ा टाइम लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा और कोई सवाल हो तो ज़रूर बताइएगा। अगला दोस्तों, ये बनाया था मैंने 118 डेबिटेड नच मैंडेटरी चार्ज का। म्यूचुअल फंड में ऑटो पे करने से डेबिट होता है क्या? नहीं, ठीक है। इसके लिए आपको ऑटो पे नहीं होगा, आपको इसके लिए क्या करवाना पड़ेगा, क्या करवाना पड़ेगा, ईसीएस करवाना होगा। ईसीएस हो जाता है, जो सा भी आप म्यूचुअल फंड लेते हैं वहाँ जाएंगे, आपको ये फॉर्म भराएगा ईसीएस का फॉर्म, और वो भर के वही आपको कहीं देने की जरूरत नहीं, म्यूचुअल फंड वाले ही आपकी बैंक में भेज देंगे और फिर उसके माध्यम से, जी हाँ, ई ईसीएस के माध्यम से आपका ऑटोमेटिक पैसे कटने लगेंगे, ठीक है। आप खुद नहीं कर सकते, आपको करवाना पड़ेगा। दो सौ पंचानवे रुपये का ये बनाया है, एक सौ अठारह रुपये कट गए हैं। ये ये करके इस तरह का इन्होंने साहिल करमाली जी ने लिखा है, रुपीस एक सौ अठारह debited नच mandate regulation charge in your account इतना ऑन तीन दिसंबर बारह। तो तीन दिसंबर को इनको एक सौ अठारह रुपये चार्ज कटे। मैं बता दूँ साहिल करमाली जी कि मेरा क्यों कट गए भैया, तो मैं आपको बता दूं साहिल जी, ये आपका इसलिए कटा है क्योंकि कोई भी आपका एक लोन चल रहा होगा जिसका हफ्ता बाउंस हुआ है और उस बाउंस होने के माध्यम से ये पैसे कटे हैं। अगला सवाल है दोस्तों, ये है सर मैंने atm card नहीं आया है और मैंने पता किया मेरा atm card आ गया है, बट वो पोस्ट ऑफिसर के पास है, बट मैं उससे कैसे लूँ, I don't know, please solve my problem. तो किसने बोला हॉट एंड कूल फैक्ट जी, किसने बोला कि आपका उनके पास है? मतलब ये इसका एक ट्रैकर आईडी होता है, अगर आ गया है तो वो बैंक वालों से ले लीजिए, उनके पास ट्रैकर आईडी होगा वो दे देंगे। अगर नहीं आया तो बैंक वालों के पास भी ट्रैकर आईडी नहीं मिलेगा। तो आप ऐसा मत बोलिए कि उनके पास atm card जिनके पास है, अगर आपको आया है, आपके पास आया मैसेज आएगा तो आपको ले जा जाकर मैसेज बैंक से लेना है। पोस्ट मास्टर अगर फ़ोन करेगा तो जाकर आपको लेना है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि मैं कैसे लूँ, कहाँ से लूँ, ये गलत बात है, ये आपको गुमराह होने वाली बात है, ठीक है, क्लियर कट सवाल नहीं है। अब इन्होंने एक सौ अठारह रुपये का मैंने वीडियो बनाया था, इन्होंने लिखा दो सौ चौंतीस रुपये कटा है। प्रमोद हजम जी, प्रमोद हजाम जी, आप बताइए किस तरह का ये कटा है। अगर नाम लेने में पढ़ने में ये ये हो जाता है आगे पीछे तो माफ़ कीजिएगा। दो सौ चौंतीस रुपये कटा है, कैसे कटा है पूरा मैसेज दीजिए तब पता चल पाएगा। एटीएम अप्लाई करने के बाद कितने दिन में एटीएम आता है? एटीएम अप्लाई करने के बाद किशन नागराज जी ने पूछा है, मैं आपको बता दूं एटीएम अप्लाई करने के बाद कम से कम दो तीन महीने अभी लग रहे हैं bank of India में, क्योंकि bank of India में प्रॉब्लम है। और ये ऑफिशियली मैंने इसके लिए वीडियो भी बनाया हुआ है bank of India के अधिकारी से, जी हाँ अधिकारी से वो, वो उनका मतलब लिखा हुआ, जैसे हम जाते हैं ना बैंक में बोलते हैं लिख के दे दो, तो उनका लिखा हुआ ही मैंने आपको बताया है। आप जाकर वो वीडियो देखेंगे आपको पता चल जाएगा।
एटीएम का डिस्पैच नंबर कैसे पता करें? एटीएम का डिस्पैच नंबर पता नहीं कर सकते दीपक कुमार जी, वो आपको या तो मैसेज आएगा, डायरेक्ट मैसेज आता भी है तो आपको उसको क्लिक नहीं करना है, उसको वेबसाइट है बैंक भारत सरकार की वेबसाइट है, उस पर जाकर चेक करना है। कैसे चेक करना है उस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है दीपक कुमार जी, जाकर चेक कीजिए। बाकी अगर गूगल वूगल पर सर्च करो नहीं पता चलेगा आपको, गूगल पर जाकर इंडिया पोस्ट की एक एप्लीकेशन है, इंडिया पोस्ट की एक वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर चेक करना है, ठीक है। इधर उधर गुमराह होने की जरूरत नहीं है। अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा है जाकर देख लीजिए, उस पर क्लियर कट बताया हुआ है। इस अच्छा, इनका पेंशनर के बारे में सवाल है आयुष शर्मा जी का। इनका सवाल है कि ये क्या आ, इनका जो है डी एस बी फेल हो गया है, तो डी एस बी फेल हो गया है, मैंने पढ़ लिया ये, ठीक है। इनका डी एस बी फेल हो गया है तो आयुष कुमार जी आपको बता दूँ, घबराने की जरूरत नहीं है। आपके नज़दीक में जो भी Bank of India है वहाँ जाइए और वहाँ पर आप अपना सबमिट कर दीजिए। जी हाँ, लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कर दीजिए, डी एस बी के माध्यम से सबमिट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये भाई साहब पूछ रहे हैं यशवर्धन ट्यूबिट जी कि भाई इनको ये वाला मैसेज आया जो मैंने वीडियो बनाया, ऐसा मैसेज आया, तो आप वेट कीजिए, आपका atm card आपके घर पे आ जाएगा। कितना दिन लगेगा तो आप दो तीन महीने वेट कर सकते हैं, ठीक है, या हो सकता है सात दिन में आ जाए, क्योंकि ट्रैकर आईडी अभी नहीं आ रहा है। पहले ट्रैकर आईडी भी आ रहा था लेकिन अभी नहीं आ रहा है, तो आपको वेट करना होगा और ये मैसेज को संभाल के रखिए ताकि बैंक अधिकारी को बताने में आसानी हो। सर जी नमस्ते, मैं Bank of India ग्राहक हूँ। सर नौ नवंबर को अपडेट आया बी मोबाइल ऐप में, उसके तो बाद मेरा मोबाइल ओपन नहीं हो रहा। जी हाँ, ये आपने जो अपडेट किया है वो जो एंड्रॉयड वर्सन टेन है उसी में चलेगा। आपका मोबाइल में जो एंड्रॉयड वर्सन नाइन होगा इसलिए उसमें नहीं चलेगा। Bank of India mobile application की ये प्रॉब्लम है, इसलिए आप इसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके मोबाइल में चलेगा ही नहीं। जिनके मोबाइल में एंड्रॉयड वर्सन टेन है उन्हीं में ये एप्लीकेशन चलती है। Bank of India इसको सुधारने में लगी हुई है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है Bank of India signature verification charge Hindi. देखिए मैंने Bank of India signature का बनाया था वीडियो और इन्होंने Bank of India इन्होंने atm card के बारे में लिखा इधर, और वो भी क्लियर कट पूरा सवाल नहीं है। ऐसे मत करो, जिस जो वीडियो बनाया उसी के नीचे वो सवाल करो, क्योंकि अगर आप वो वीडियो देख लेंगे तो आपको सवाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। Your B debit card link to account number, इतना मैंने वीडियो बनाया था। अप्लाई करने के पंद्रह दिन बाद ये मैसेज आता है, तो जी हाँ अप्लाई करते हैं। जब आप अप्लाई करेंगे तो आपको एक मैसेज आएगा, फिर जिस दिन आप वहाँ से हेड ऑफिस से एटीएम डिस्पैच होगा उस दिन दूसरा मैसेज आएगा। इसके लिए भी मैंने अगर वीडियो बनाया, तो गरीब सोर्स से निवेदन है, आप जाकर वीडियो देखिए, आपको पता चल जाएगा। अच्छा, ये बोल रहे हैं सर मुझे atm card अप्लाई किए हुए बाईस दिन हो गए बट अभी तक एटीएम नहीं आया। तो आपको मैं बता दूं एटीएम नहीं आया है तो आपको मैसेज आया होगा, दो एक मैसेज आया होगा और जब एटीएम डिस्पैच होगा तब दूसरा मैसेज आया होगा। इसके लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा।
अगला सवाल, bank of India account closure charge. जी हाँ सर, मैंने दो दिन पहले ओपन कर लिया, एप्लीकेशन कर दिया था, अभी मुझे पासबुक नहीं मिला है, बट मैं क्लोज करना चाहता हूँ अकाउंट, तो मैं क्या करूँ? आपको चार्ज लगेगा, अभी मत क्लोज करिए। जी हाँ, आप पंद्रह दिन से पहले आपको अकाउंट ओपन हुए, अगर पंद्रह दिन नहीं हुए तो आपको अकाउंट क्लोज करवा सकते हैं, कोई चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन पंद्रह दिन से लेकर सोलहवें दिन से लेकर, सॉरी पंद्रहवें दिन नहीं, सोलहवें दिन से लेकर एक साल के भीतर आप अकाउंट बंद करवाएंगे सविता सोजी, तो आपको चार्ज लगेगा। जी हाँ, एक सौ सतहत्तर रुपया मैंने वीडियो भी बनाया है, आपने बहुत अच्छा किया, ठीक है, पूछ लिया। अच्छा, bank of India Aadhaar card कैसे बनाए, यूपीआई कब तक आएगी? आपका सवाल क्लियर नहीं है, मैंने पूछा है, मैंने वीडियो बनाया इसके ऊपर, आपने सवाल कुछ इधर आधार कार्ड वगैरह यूपीआई का पूछा है, वो भी क्लियर कट नहीं है, आप सवाल फिर से पूछिए। बैंक ऑफ इंडिया प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, सर आप अपना बैंक क्लोज करना से दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं? मैं कोई भी फॉर्म नहीं भरा, आज ऑटोमेटिकली तीन सौ बयालीस डिडक्ट हो गया, डिडक्ट हो गया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आपका चलेगा इकतीस मई दो हज़ार तेईस तक चलेगा, ठीक है, इकतीस मई दो हज़ार तेईस तक। अगर इसको आपको बंद करवाना है किशोर जी, तो आप मई महीने में जाइए और एप्लीकेशन दीजिए, बंद करवाइए। अभी बंद करवाओगे तो तब भी पैसे रिटर्न नहीं आने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए भी मैंने ये डिटेल में वीडियो बनाया, बंद करते समय ध्यान रखने वाली बात है, ज़रूर देखिए। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट कीजिए। सर मुझे बैंक ऑफ इंडिया में अकाउंट खुलवाए हुए तीन महीने हो गए, पर अभी तक atm card नहीं आया है, क्या करूँ सर? मैंने अकाउंट दो सौ रुपये में खुलवाया था, मैं क्या करूँ सर? बैंक वालों ने बोल दिया कि इस अकाउंट का एटीएम नहीं मिलता है, प्लीज़ वेट। आपको वेट करना है, आ, क्या नाम है, भविष्य मालविया जी, आपको वेट करना है, एटीएम ऑटोमेटिकली आपके घर पे आएगा, आपने अकाउंट खुलवा रखा है तो अगर आपका अकाउंट खुल गया है तो पासबुक आपको अकाउंट बैंक से मिल जाएगी, वो भी फ्री में। और भी कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना। अंकित कुमार जी पूछ रहे सर मेरा पासबुक पुराना हो गया है और न्यू पासबुक नहीं आ रहा है, अब मुझे अपना बैंक अकाउंट में न्यू नंबर अपडेट करना है तो क्या तो होगा है या नहीं? ये आपने पासबुक का अलग पूछा है, मोबाइल नंबर अलग है, दोनों अलग अलग सवाल है, दोनों को मिक्स मत करो। अंकित कुमार जी, पासबुक आपका पुराना हो गया, आप नई पासबुक लेते हैं तो उसका चार्ज लगता है एक सौ अठारह रुपया चार्ज लगेगा। इसका भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर वीडियो देख सकते हो, पूरा वीडियो कब कब आपको चार्ज लगता है कब नहीं लगता है। दूसरा, मोबाइल नंबर चेंज करना है, ऑटोमेटिकली आप जाइए बैंक में एक फॉर्म भरिए, फोर्टी एट आवर्स में मोबाइल नंबर भी चेंज हो जाता है, बैंक वाले उससे पहले ही चेंज कर देते हैं। सबसे महत्वपूर्ण अभी सभी को ये मैसेज आ रहा है, B Y average balance of account for इतना मैंने वीडियो बनाया हुआ, आप जाकर वीडियो देख लीजिए। मेरे पास भी ऐसा मैसेज आया क्या करें, तो मैंने आपको बताया हुआ है। और दूसरा ये भाई साहब भी पूछ रहे हैं, एक नव सृजन बिजनेस प्राइवेट लिमिटेड और दूसरा है जिया लाल कुमारी, ये पूछ रहे कटा हुआ पैसा वापस मिलता है? नहीं मिलेगा कटा हुआ पैसा वापस। और इन्होंने पूछा है मेरे पास भी ऐसा मैसेज आया क्या करें, तो आपके पास मैसेज आया तो आप सावधानी रखें, आप अपने अकाउंट में तुरंत पैसे जमा कर दें, क्योंकि एवरेज क्वार्टरली बैलेंस, जी हाँ तीन महीने का क्वार्टरली बैलेंस कम से कम हज़ार रुपये के आसपास रखिए और अगर आपका करंट अकाउंट है तो उसको और ज़्यादा रखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप इसको कम से कम हज़ार रुपये अगर सेविंग अकाउंट है तो तीन महीने में एवरेज बैलेंस उतना होना चाहिए। आपने फिर भी पूरा मैसेज नहीं लिखा है, लेकिन आपको मैं बता दूँ एवरेज बैलेंस इतना रखना होगा। उम्मीद है आप सभी के सवाल का हल मिल गया होगा। फिर भी नहीं मिला है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। जय हिंद।